Hello everyone, welcome you all to the Chem-Concepts YouTube channel. बच्चों, आज से हम एक न्यू टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, that is some basic concepts of chemistry, right, जिसे आप moleconcept के नेम से भी जानते हो। क्या होता है, थ्योरी तो आप लोग बहुत अच्छे से कवर कर लेते हैं, बट जब न्यूमेरिकल करने की बारी आती है तो हम अटक जाते हैं, हम यूनिट कन्वर्जन नहीं कर पाते। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमारा बेसिक्स क्लियर नहीं होता। इस वजह से इस यूनिट को पढ़ना और अच्छे से समझना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ठीक है, तो आज के इस लेक्चर में हम इंट्रोडक्टरी पार्ट लेंगे इसका। मुझे एक क्वेश्चन आप बताइए, आंसर करिए इसका कि जब भी आप Chemistry वर्ड सुनते हैं तो आपके माइंड में क्या आता है? That what is chemistry? तो Chemistry क्या है? साइंस की वो ब्रांच जिसमें हम Matter, उसकी प्रॉपर्टीज और उसकी रिएक्शन की स्टडी करते हैं, that is actually chemistry. अब ये जो Matter है, इसके कॉन्स्टिट्यूट पार्टिकल्स क्या होते हैं? Atoms and molecules. तो मैं एक और डेफिनेशन भी दे सकती हूँ इसकी कि chemistry is the science of atoms, molecules and their transformations. Ma'am transformations बोले तो देखो, मानो आपके पास में कोल है, कोयला है, इसे आपने हाई टेम्परेचर और प्रेशर पर बहुत साल तक रख दिया तो क्या होगा, इसके अंदर कुछ चेंजेस होंगे और चेंजेस होने से ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, डायमंड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस प्रोसेस को कहा जाता है ट्रांसफॉर्मेशन। आपने बाहर से कुछ भी ऐड नहीं किया, इसके कॉन्स्टिट्यूशन में अपने आप चेंज हो रहा है। अरे वाह, तो मतलब मैम हम तो कोल लें और इसको रख दें हाई टेम्परेचर प्रेशर पे तो हमें तो डायमंड मिल जाएगा, फिर इतना पढ़ने की क्या रिक्वायरमेंट है। लेकिन ऐसा नहीं है, सालों लग जाते हैं, सदियां लग जाती हैं, इसलिए वापस आ जाओ अपने इस टॉपिक पर। तो ये तो हमने बात करी कि Chemistry एक्चुअली है क्या। अब एक और क्वेश्चन आता है कि मैम Chemistry को आखिर पढ़ना क्यों है? केवल इसलिए कि हमें एग्जाम क्लियर करना है? नहीं, Chemistry बच्चों एक्चुअली एवरीवेयर सब जगह है। आप सुबह उठते हो उससे लेकर रात को सोने तक इतने सारे केमिकल प्रोसेस आप करते हो या केमिकल प्रोसेस अपने चारों ओर होते हुए देखते हो। इसे दो एग्जाम्पल से मैं आपको समझाती हूँ। आप मॉर्निंग में उठते ही क्या करते हैं? पेस्ट करते हैं। पेस्ट एक्चुअली क्या है, एक तरह का बेस है, और जो आपने फूड कंज्यूम किया है वो क्या होता है, एसिड होता है। तो यहाँ पर एसिड बेस रिएक्शन हो जाती है और न्यूट्रलाइजेशन हो जाता है, जिससे हमारे टीथ की क्लीनिंग होती है।
इसी तरीके से रात को सोते टाइम जो कॉइल आप बर्न करते हो उससे केमिकल रिलीज होते हैं जिसकी वजह से मॉस्किटोज हमसे दूर रहते हैं। तो इस तरह से chemistry day to day life में बहुत ही यूजफुल है। इसके अलावा चाहे वो क्रैकर्स हो, क्लोथ्स हैं, plastic, concrete, petrol, soap, pills, paper, food, batteries, ऐसे बहुत सारी इंडस्ट्रीज हैं जहां Chemistry यूज आती है। आप जो कुकिंग करते हैं वो एक्चुअली क्या है, केमिकल रिएक्शन है। तो जो आप फिजिक्स या बायो पढ़ते हैं वहाँ से नीड क्रिएट होती है और Chemistry एक्चुअली उस नीड को फुलफिल करती है। इस वजह से Chemistry को पढ़ना और समझना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। Got my point? अच्छा, अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक वर्ड आपको बताया था Matter, कि हम लोग Chemistry में क्या करते हैं, Matter की स्टडी करते हैं। लेकिन इस Matter का मतलब क्या है, व्हाट इज Matter एक्चुअली? तो ध्यान रखना, ऐसी कोई भी चीज जिसका कुछ मास हो, जो स्पेस ऑक्यूपाई करे, वॉल्यूम हो जिसका, उसे Matter कहा जाता है। इसका मतलब चाहे मैं हूं, चाहे ये हाथ में मार्कर है, चाहे आपके हाथ में जो मोबाइल है, आप हैं, इस रूम में एयर है, ये सब क्या है, Matter है, राइट, जिसे हम फील कर सकते हैं अपनी फाइव सेंसेस के थ्रू। ठीक है, तो इसका मतलब Matter जिसे हम टच कर सकते हैं। तो मैम क्या हम ग्लास रॉड जो है गरम गरम या जो लोहे की रॉड है उसे टच कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हो, बट उसके बाद आप कोई चीज़ को टच करने लायक नहीं रहोगे। मैम स्मेल भी कर सकते हैं Matter को, तो क्या जो पॉइजनस गैस होती है उन्हें हम स्मेल कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हो, लेकिन फिर कुछ स्मेल करने लायक आप नहीं रहेंगे। Matter को टेस्ट भी किया जा सकता है, तो क्या जो पॉइजनस केमिकल होते हैं, कंपाउंड होते हैं, उन्हें हम टेस्ट कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हो, लेकिन ऐसा नहीं करना है। यहाँ हमें केवल ये समझना है कि Matter एक्चुअली क्या है। तो Matter क्या है वापस से समझो, जिसका अपना मास हो और जो स्पेस ऑक्यूपाई करे, राइट। तो यहाँ तक का पॉइंट क्लियर है। अब इस Matter को हम थोड़ा डिटेल में समझते हैं और बात करते हैं इसके क्लासिफिकेशन की। Matter को हम टू टाइप से क्लासिफाई कर सकते हैं बच्चों। First is Physicalclassification and second one is Chemicalclassification. इसे हम वन बाय वन करके पढ़ेंगे। सबसे पहले बात करते हैं Physicalclassification की। देखो यहाँ पर इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स जो होते हैं पार्टिकल्स के बीच में, उसके अकॉर्डिंग Matter को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। Number one solid, second liquid and third one is gas. ठीक है, ये तो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो और वही चीज यहाँ पर हम वापस से एक बार रिवाइज कर रहे हैं। तो सबसे पहले सॉलिड क्या है, जिसमें कॉन्स्टिट्यूट पार्टिकल्स जो होते हैं उनके बीच में एकदम क्लोज पैकिंग हो। इसका मतलब वहां पर इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स जो है वो बहुत ज्यादा होता है। इसे आप ऐसे समझ सकते हो कि एक बस है जो बिल्कुल खचाखच भरी हुई है, जहां खड़े होने के भी स्पेस नहीं है, तो बिल्कुल आप मूवमेंट नहीं कर सकते। वैसे यहां पर भी पार्टिकल जो है वो मूव नहीं कर सकते। इसके अलावा सॉलिड में जो शेप होती है दैट इज डेफिनेट, और इनका जो वॉल्यूम है वो भी डेफिनेट होता है, ये आपको ध्यान रखना है, चेंज नहीं होगा। मान लीजिए ये मार्कर है मेरे पास में, ये मेरे इस हाथ में है, मैं इसको दूसरे हाथ में रख दूं, ना तो इसकी शेप चेंज हुई और ना ही इसका वॉल्यूम चेंज हुआ, तो मतलब ये दोनों फिक्स होते हैं सॉलिड के अंदर। क्लियर है? सेकंड क्या है हमारे पास में, लिक्विड। लिक्विड क्या होते हैं, जिसमें इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स जो है वो सॉलिड के कंपैरिजन में कम होता है। यानी जो हमारी बस थी उसमें से कुछ पैसेंजर्स उतर गए, अब हम थोड़ा क्या है उसमें मूवमेंट कर सकते हैं, वही बात होती है लिक्विड के अंदर। तो यहाँ पर जो लिक्विड है उसका वॉल्यूम तो फिक्स होता है, ये ध्यान रखिएगा, वॉल्यूम फिक्स होता है, लेकिन शेप है वो फिक्स नहीं होती, ये पता भी होगा आपको, ठीक है। Shape is not fix. Why so? मान लीजिए मेरे पास में एक वाटर बॉटल के अंदर 50 एम एल वाटर है, अब मैंने उसे इस ग्लास में फिल कर दिया, तो वाटर का वॉल्यूम तो 50 एम एल ही रहेगा, लेकिन शेप क्या हुई, वाटर बॉटल से चेंज हो गई, अब ग्लास की शेप में ले लिया उसने। तो इसका मतलब लिक्विड क्या हो गए अपने पास में, जो जिस भी आप कंटेनर में उसे डालोगे वो उसकी शेप ले लेंगे। समझ में आया यहाँ तक? अगर थर्ड में बात करूं गैस की, तो गैस क्या होते हैं, जिसमें इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स नेग्लिजिबल होते हैं, मतलब आराम से स्वतंत्र रूप से वो विचरण कर सकते हैं। बिल्कुल जो हमारी बस है अब उसमें इक्का दुक्का पैसेंजर बस बचे हैं, तो क्या होगा, आराम से आप सो कर लेट कर एक एक सीट पर बैठकर आराम से जा सकते हो। तो वही हाल होता है गैस में जो कॉन्स्टिट्यूट पार्टिकल्स होते हैं उनका। और यहाँ पर ना तो शेप फिक्स होती है और ना ही वॉल्यूम फिक्स होता है, दोनों ही फिक्स नहीं होते हैं, ये ध्यान रखना। इसका क्या मीनिंग है, डेफिनेट नहीं है शेप और वॉल्यूम, क्या मतलब है इसका, इसे समझिए। मान लीजिए मैंने एक मैच स्टिक है उसे बर्न किया एक बॉक्स के अंदर, तो अभी शेप और वॉल्यूम क्या होगा उसका, फिक्स, जो बॉक्स है उसी का होगा। अब मैं उसे रूम में बॉक्स को ओपन कर देती हूँ, तो जो फ्यूम्स है वो क्या होगी, पूरे रूम में स्प्रेड हो जाएगी। इसका मतलब वॉल्यूम का एक्सपेंशन हो रहा है और शेप भी चेंज हो गई गैस की। इस वजह से ये दोनों डेफिनेट नहीं होते गैसियस पार्टिकल्स के अंदर।
ठीक है, तो ये बात हुई हमारे Physicalclassification की कि तीन पार्ट में हमने Matter को डिवाइड किया, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। एक चीज ध्यान रखना बच्चों, जो ये स्टेट्स ऑफ Matter मैंने आपको बताए, ये आपस में क्या होते हैं, इंटर कन्वर्टेबल होते हैं। क्या मतलब है इसका, समझिए इसको। मान लीजिए मेरे पास है सॉलिड, सॉलिड आइस है, इसे जब मैं मेल्ट करूंगी तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, लिक्विड वाटर के अंदर। अब जैसे इस लिक्विड वाटर को मैं और थोड़ा टेम्परेचर दूंगी, बॉईल करूंगी, तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, गैस के अंदर, राइट। तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, एवापोरेशन। सॉलिड से लिक्विड पे कन्वर्ट होना क्या कहलाता है, मेल्टिंग कहलाता है। किस पॉइंट में होता है, मेल्टिंग पॉइंट पे होता है। यहाँ पे कौन सा पॉइंट आएगा, बॉइलिंग पॉइंट आएगा अपना, ये हम सभी को पता है। इसी तरीके से अगर मैं इस प्रोसेस को रिवर्स करूं, मतलब अगर गैस को कंडेंस किया जाए तो क्या होगा, वो लिक्विड वाटर में कन्वर्ट हो जाएगा। इस प्रोसेस को कहते हैं कंडेंसेशन। अगर मैं लिक्विड से वापस सॉलिड में कन्वर्ट करूं तो वो प्रोसेस क्या कहलाता है, फ्रीजिंग प्रोसेस कहलाता है। और किस पॉइंट पे होगा, फ्रीजिंग पॉइंट पे होता है। ये प्रोसेस तो हम सभी को पता है, यहां तक तो हमें पता था solid to liquid, liquid to gas और रिवर्स ऐसा होता है, ये हम जानते हैं। बट क्या आपको पता है कि सॉलिड से डायरेक्ट गैस में भी कन्वर्ट किया जा सकता है Matter को। सॉलिड टू डायरेक्ट गैस का एग्जांपल नेफ्थलीन बॉल्स आप सभी ने देखी होगी, घरों में भी यूज आती है और हम लोग Chemistry प्रैक्टिकल भी करते हैं। तो वहां पर क्या होता है, इस प्रोसेस को सब्लिमेशन प्रोसेस कहा जाता है। जो नेफ्थलीन की बॉल्स होती है सॉलिड फॉर्म में होती है, वो डायरेक्ट गैस में कन्वर्ट हो जाती है। आपने देखा होगा वहां आपको मॉइस्चर नजर नहीं आता है, ठीक है, तो वहां पर सब्लिमेशन प्रोसेस आपको देखने को मिलता है। इसी तरीके से जो गैस पार्टिकल्स होते हैं वो भी डायरेक्ट सॉलिड में कन्वर्ट हो सकते हैं, जिसे कहा जाता है डिपोजिशन। ये आपको जो फ्रॉस्ट एरियाज होते हैं वहां देखने को मिलता है, मतलब जहां ठंड ज्यादा पड़ती है वहां पर रूम में जो गैस होती है, रूम का टेम्परेचर बाहर के टेम्परेचर के कंपैरिजन में ज्यादा होगा, तो जो गैस जैसे ही बाउंड्री वॉल विंडो से टकराती है वहां पर एकदम टेम्परेचर डिक्रीज होता है और गैस सॉलिड आइस में कन्वर्ट हो जाती है। आपको विंडो पे आइस जमी हुई वहां दिखाई देती है, तो मतलब डिपोजिशन हो रहा है। तो इसका मतलब ये जो तीनों स्टेट्स ऑफ Matter हैं, फिजिकल स्टेट्स जो हैं, ये आपस में इंटर कन्वर्ट हो सकती है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और प्रोसेस कौन-कौन से कहलाते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। तो बच्चों ये तो बात हुई हमारे Matter के Physicalclassification की। नेक्स्ट वीडियो में हम समझेंगे Chemicalclassification क्या होता है और उसको डिटेल से स्टडी करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।